श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। दोस्तों, गुरुजी द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं। चौथे दिन की श्री महाशिवरात्रि शिव पुराण कथा जो कि सीहोर चितवलिया में चल रही है, गुरुजी द्वारा जो जानकारी दी गई है कथा में वो आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ ही साथ उन्होंने जो पत्र पढ़े हैं, जो कि पत्र में जिन जिन की आस्था के साथ मनोकामना पूरी हुई है, उनकी जानकारी हम इस छोटे से वीडियो में देने वाले हैं। अगर आपने किसी भी कारणवश आपने तीन घंटे की शिव महापुराण कथा नहीं सुन पाई है तो वो इस छोटे से वीडियो में आप सुन सकते हैं। तो ठीक है, चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। गुरुजी ने शुरू में बताया कि अगर आपके घर में शिवलिंग है तो आपके घर में पानी पीने योग्य है। अगर आप आपके घर में कोई भी शिवलिंग नहीं है, शंकर भगवान की अगर प्रतिमा नहीं है, शिवलिंग नहीं है, तो वो घर घर नहीं होता है। और गुरुजी ने अपनी कथा में ये भी बताया है कि अगर आपके घर में अंगूठे जितनी शिवलिंग है तो आप अपने घर में वो विराजित कर सकते हैं, नहीं तो अगर उससे बड़ी शिवलिंग है तो उसको मंदिर जैसी ही पूजा लगेगी, उसको सुबह शाम बेलपत्र लगेगी, उस शिवलिंग पर सुबह शाम आपको जल चढ़ाना रहेगा, सुबह शाम आरती करनी पड़ेगी। तो अच्छा है कि आप अंगूठे जितनी शिवलिंग अपने घर में ज़रूर से विराजित करें। और अगर आप अपने घर में आठ दिन तक शिवलिंग पर जल नहीं चढ़ा पाते हैं तो भी कोई श्राप नहीं लगता है, शिव जी आपको कभी भी श्राप नहीं देंगे अगर अंगूठे जितनी आपके घर में शिवलिंग है। इससे बड़ी अगर शिवलिंग है तो उसकी पूजा करना आपको अनिवार्य रहेगा। ये प्यारी सी जानकारी आप आज की कथा में गुरुजी ने बताई है। चलिए अब बढ़ लेते हैं दूसरी जानकारी की तरफ। गुरुजी ने बताया है कि जो लोग अपने घर से बाहर कहीं घूमने जाते हैं, वृंदावन जाते हैं, काशी जाते हैं, बनारस जाते हैं, वो अपने ठाकुर जी को घर से बाहर लेकर जाते हैं डलिया में रखकर। लेकिन हमारे महादेव को कहीं बाहर ले जाने की ज़रूरत नहीं है। वो हमारे एक बुज़ुर्ग हैं जो कि घर में आप कहीं घूमने जाते हो तो वो उनकी देखरेख में आपका घर सुरक्षित रहता है। ऐसे में उनको कहीं घुमाना नहीं है, आप अपने घर में रखिएगा, जैसे कि बुज़ुर्ग को अपने घर में विराजित करते हैं। जब घर में बुजुर्ग रहता है तो उस घर में किसी की आने की हिम्मत नहीं होती है। वैसे ही महादेव आपके घर में विराजित होते हैं और वो आपके घर की देखभाल करते हैं, आपकी उपस्थिति ना होती है तब। गुरुजी ने आगे जानकारी देते हुए बताया है कि अगर आप अपने घर में कहीं शॉपिंग करने जाते हैं, कहीं आप सुनार की दुकान पर जाते हैं, तो आप अपने बुजुर्ग के साथ कोई भी शॉपिंग नहीं कर सकते, कोई भी सामान नहीं खरीद सकते हैं। तो आप अपने घर में ही शिवलिंग को रखिए, ना कि जहाँ घूमने जाते हैं वहाँ आप महादेव को ना लेकर जाएं। चलिए अब बढ़ लेते हैं दूसरी विशेष जानकारी की तरफ।
शिवलिंग घर में जितनी छोटी होगी उतनी औषधि हमारे घर में वो काम करेगी। औषधि के रूप में शिवलिंग हमारे घर में काम करेगी। चलिए बढ़ लेते हैं। एक पत्र आया है कांतिलाल जी का, जो कि निर्बाल्य विसर्जन रथ चल, चलाते हैं। उनके बेटे को बीमारी थी जो कि वो तेरह साल का था, जिसका ऑपरेशन करना था। दूसरे डॉक्टर ने भी बोला कि ऑपरेशन कराना है। बेटे ने बोला अपनी माँ से कि माँ, जो टीवी पर मिश्रा जी की कथा आती है, क्यों ना हम एक बार सीहोर चलते हैं। और वहाँ सीहोर जाकर कंकर शंकर की पूजा की। मैंने संकल्प लेकर निर्वाल्य विसर्जन रथ चालू किया। मेरा बेटा धीरे धीरे आरव ठीक हो गया। उसके बाद गुरुजी आरव की माता को गठाने होने लगी। गठाने इतनी हो गई कि डॉक्टर ने बोला कि ये गलेंगी नहीं। मैंने कंकर शंकर की धरा पर जाकर वहाँ संकल्प लिया कि मैं निर्वाल्य विसर्जन रथ चलाऊंगा और वो गठाने चार महीने के अंदर गल गई। गुरुजी, अभी मेरा विश्वास इतना अटूट हो गया है कि मैं निर्वाल्य विसर्जन रथ चलाता हूँ और आगे भी चलाता रहूँगा। चलिए आप बढ़ लेते हैं दूसरी विशेष जानकारी की तरफ। गुरुजी ने बताया है कि डॉक्टर अगर आपको दवाई बोल रहा है, आपके शरीर में कोई परेशानी है, कोई बीमारी है, तो अगर वो डॉक्टर दवाई बोल रहा है खाने को तो ज़रूर खाओ, लेकिन जब भी दवाई खाओ तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर खाओ। इससे आप अपनी दवाई भी खा रहे हैं और महादेव की कृपा भी हो रही है। अगर डॉक्टर बोल रहा है कि आपको ये चीज़ करना है तो आप वो भी करिए, साथ ही साथ कुंदकेश्वर महादेव का जाप भी कीजिए और उनका नाम लेकर अपनी दवाई खाते रहिए। चलिए बढ़ लेते दूसरे विशेष जानकारी की तरफ। गुरुजी ने बताया है कि घर में अगर शिवलिंग नहीं है तो उस घर का जो पानी है वो भी पीने योग्य नहीं है, क्योंकि ये उमा उमा खंड में लिखा हुआ है। आप ऐसा पढ़ सकते हैं। जो शिव पुराण कथा है, शिव पुराण गीता प्रेस गोरखपुर में आप उमाखंड में देख सकते हैं। गुरुजी ने आगे बताया कि कंकर शंकर की धरा पर जो भी आए हैं उसके लिए बनाया गया है ये सब। गुरुजी ने बताया कि ना मेरे घर में कोई फर्नीचर लगा है, ना ही हमारा कोई बंगला है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि गुरुजी ने इतना कमा लिया, उतना कमा लिया, लेकिन हम एक छोटे से ही घर में रहते हैं। हमारा जो कुबेरेश्वर धाम है वो भी भक्तों के लिए ही है। घर में अगर कोई आता है तो हमारे घर में दस लोगों की भी जगह नहीं है, और जो भी कंकर शंकर की धरा से हमें मिलता है वो हम सब उसी धरा पर लगा देते हैं। गुरुजी ने आगे बताया है कि घर में शिवलिंग और मंदिर में शिवलिंग में क्या अंतर है। एक जानकारी उन्होंने ये भी बताई है कि किसी ने पूछा कि गुरुजी घर में शिवलिंग हो और मंदिर में शिवलिंग हो तो उनमें क्या अंतर है। गुरुजी ने बताया कि अंतर बस इतना है कि घर में जो शिवलिंग होती है उसमें हम बोलते हैं, बाबा सुनते हैं, और मंदिर में जो शिवलिंग होती है उसमें बाबा बोलते हैं और हम सुनते हैं। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। एक जो पत्र आया है वो सीहोर में ही रहती हैं। उन्होंने बोला कि मैं गुरुजी आपको नहीं मानती थी, जैसे कि सभी लोग नहीं मानते थे सीहोर में, सब लोग बोलते थे कि ये अपना सिर्फ पैसा कमाने का जरिया है। और फिर मेरे संतान नहीं थी, मैं पूजा भी इधर उधर से करवाई, मैंने दवाई भी ली, सभी डॉक्टर को दिखाया, लेकिन हमें कोई संतान नहीं हुई। फिर मेरी बहन ने बोला कि कुबेरेश्वर धाम जाकर पूजा करो। मैंने कहा ऐसा भी कुछ होता है? फिर हमने पूजा की, कंकर शंकर की पूजा की, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ। मैंने सोच लिया ये झूठ बोलते हैं, ये सिर्फ पैसा कमाने का जरिया है। फिर मेरी पत्नी ने बोला कि चलो एक बार फिर से पूजा कर लेते हैं। आंकड़े की जड़ का भी प्रयोग किया, बांधी। बाबा की जब कांवड़ चढ़ाने जाते हैं तो हम कांवड़ चढ़ाने गए, उस नदी में जल नहीं था, तो बोलते थे कि जल नहीं है तो हम कैसे बाबा का जल अभिषेक करेंगे, लेकिन बाबा की कृपा से हमने जल अभिषेक किया और उसके बाद बाबा ने 11 वर्ष बाद मुझे संतान दी। बाबा की कृपा है और बाबा का बखान मैं क्या करूं। चलिए अब बढ़ लेते हैं आगे। जो पत्र आया है वो आया है भोपाल की रहने वाली लक्ष्मी लोधी का। उन्होंने बताया है कि मेरे पति बहुत ज़्यादा दारू पीते थे, उनके लीवर में पानी भर गया था, डॉक्टर के हिसाब से लीवर ख़राब हो चुका था। मैंने नागपुर में भी दिखाया और आखिर में हम कुबेरेश्वर धाम में आ गए, रुद्राक्ष लिया, वहाँ से कंकर शंकर की पूजा की और अपने पति को रुद्राक्ष का जल पिला, पिलाना शुरू किया। आज बाबा की कथा हम कथा पंडाल में सुन रहे हैं। बाबा की कृपा का क्या बखान करूं। गुरुजी बाबा की कृपा से मेरे पति का लीवर सही है और आज हम कंकर शंकर की धरा पर आकर कथा सुन रहे हैं। गुरुजी ने आगे कथा में बताया कि भोले तो इतने भोले हैं कि वो ये भी नहीं देखते कि हम किसको वरदान दे रहे हैं। भस्मासुर को वरदान दे दिया कि जिस पर हाथ रखेंगे वो वो ही भस्म हो जाएगा। तो भोले बाबा की अगर आप पूजा करते हैं तो आप ये सोच लीजिए कि हम अपने घर में किसी बुज़ुर्ग की पूजा अर्चना कर रहे हैं, बुज़ुर्ग की देखभाल कर रहे हैं। बाबा आपके घर में जैसे बुज़ुर्ग आशीर्वाद देते हैं वैसे ही आपके घर की और आपकी स्वयं रक्षा करेंगे। गुरुजी ने आगे कथा में बताया कि अगर आप बेलपत्र लगाते हैं, बेलपत्र अगर अपने घर में, घर के बाहर कहीं संकल्प करके बेलपत्र का वृक्ष लगाते हैं तो आपके घर में अगर 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल तक भी हो गए संतान नहीं हुई तो बाबा की कृपा से आपको संतान जरूर प्राप्त होगी। इसलिए वृक्ष अवश्य लगाएं। अगर हम चले भी गए तो आपके लगाया द्वारा, आपके द्वारा जो वृक्ष लगाया गया है उसकी बेलपत्र हमेशा महादेव के ऊपर चढ़ती रहेगी। गुरुजी ने आगे भी बताया कि तुलसी माँ की जैसे शालिग्राम से शादी होती है वैसे ही बेलपत्र की शादी भोले बाबा से होती है। बस भाव और आस्था होनी चाहिए।
गुरुजी ने बहुत अच्छी अच्छी जानकारी अपनी चौथे दिन की शिव पुराण कथा में दी है। अगर आपने वो कथा नहीं सुन पाई है तो इस वीडियो में आपने सभी जानकारी का लाभ प्राप्त किया है। कमेंट सेक्शन में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखें।